नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप डीएलएड थर्ड सेमेस्टर के शैक्षिक मूल्यांकन क्रियात्मक शोध एवं नवाचार प्रश्न पत्र जो कि वर्ष 2020 में डीएलएड 2018 बैच के नॉन प्रमोटेड स्टूडेंट्स के समय पूछा गया था, उस पेपर का कंप्लीट सोल्यूशन देखने जा रहे हैं। यदि विगत पाँच वर्षों में पूछे गए डीएलएड थर्ड सेमेस्टर के सभी प्रश्न पत्रों का कंप्लीट सोल्यूशन देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। चलिए दोस्तों, इस वीडियो को प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया था, आगरे का ताजमहल किसने बनवाया था, यह किस प्रकार का प्रश्न है। चौथा विकल्प दिया गया है विचारोत्तेजन प्रश्न। इसका मतलब यह हुआ कि जब प्रश्न को आप सुनेंगे तो आप में कई प्रकार के विचार उत्पन्न होंगे, जो कि गलत है ऑप्शन, क्योंकि आपने एक बार पढ़ लिया कि आगरे का ताजमहल किसने बनवाया, उसके बाद से आपको कोई भी विचार उत्पन्न करने की आवश्यकता ही नहीं होती है, ठीक है, आपको चीज़ें याद होती हैं। दूसरा दिया गया है तर्क संबंधी, तो इस प्रश्न के उत्तर के लिए आपको कोई भी तर्क नहीं करना पड़ रहा है, ठीक है, इस वजह से दूसरा ऑप्शन भी गलत हो गया। अब बचता है पहला और तीसरा ऑप्शन। देखिए, बहुत से अभ्यर्थियों को स्मृति संबंधी और पूरक प्रश्न में कंफ्यूजन हो सकता है, लेकिन यहाँ पर अगर बात करें ऑप्शन नंबर एक की, तो स्मृति संबंधी कोई प्रश्न ही नहीं होता है, ठीक है। जो एस सी ई आर टी की पीडीएफ होती है, जो इनके द्वारा ऑफिशियल बुक एससीईआरटी की बुक होती है डीएलएड के लिए, उसमें मेंशन किया गया है कि पूरक प्रश्न, इसी को पूर्ति प्रश्न के नाम से जाना जाता है। इसको जब आप पढ़ेंगे तो इसमें मेंशन किया गया है कि बच्चे रट करके इसका उत्तर देते हैं। तो जैसे कि आगरे का ताजमहल जो आपने एक बार पढ़ लिया, मतलब समझ लिया, अब आपको ना तो उसमें विचारोत्तेजन होगा, ना तो तर्क करने की आवश्यकता है, वही चीज़ें आप पढ़े हुए हैं, रटे हुए हैं और उसी का उत्तर आप दे रहे हैं, ठीक है। तो इस हिसाब से इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, पूरक प्रश्न। दूसरा प्रश्न पूछा गया था, ब्लूम के अनुसार कितने सोपान पक्ष की चर्चा की गई है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, तीन सोपान की। पहला सोपान इनके द्वारा बताया गया है ज्ञानात्मक या फिर इसे संज्ञानात्मक भी बोला जाता है, दूसरा बताया गया है भावात्मक पक्ष और तीसरा बोला गया है कौशलात्मक पक्ष। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, तीन। बात करेंगे प्रश्न संख्या तीन की, निम्नलिखित में से कौन सा वस्तुनिष्ठ प्रश्न का प्रकार है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, बहुविकल्पीय प्रश्न को ही वस्तुनिष्ठ प्रश्न के नाम से जाना जाता है। चौथा प्रश्न पूछा गया था, चर क्या है, तो इसका उत्तर हो जाएगा चर सतत भी होता है और असतत भी होता है। सतत का मतलब यह हो गया कि दो वास्तविक वैल्यू के बीच में चर, उन दोनों के बीच में कोई भी वास्तविक वैल्यू ग्रहण कर सकती है, और असतत का मतलब यह हुआ कि कुछ स्पेसिफिक वैल्यू को ही वो ग्रहण करती है। तो इस वजह से इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, दोनों, क्योंकि चर जो होता है सतत भी होता है और असतत भी होता है। बात करेंगे प्रश्न संख्या पाँच की, शैक्षिक नवाचार का तात्पर्य है, तो इसका तात्पर्य अधिगम प्रक्रिया में नवाचार से भी होता है और शिक्षण विधि में नवाचार से भी होता है। इस वजह से उपर्युक्त दोनों ऑप्शन नंबर तीन इसका सही उत्तर हो जाएगा।
बढ़ते हैं प्रश्न संख्या छह की तरफ। मूल्यांकन के अंतर्गत है, तो मूल्यांकन में शिक्षक का भी मूल्यांकन होता है, संस्थागत मूल्यांकन भी होता है और शिक्षार्थी का भी मूल्यांकन होता है, ठीक है। इस वजह से ऑप्शन नंबर चार उपर्युक्त सभी इसका सही उत्तर हो जाएगा। सातवां प्रश्न पूछा गया था, शैक्षिक शोध के प्रकार हैं, तो शैक्षिक शोध तीन प्रकार के होते हैं। पहला मूलभूत जिसे मौलिक शोध कहा जाता है, दूसरा व्यवहारिक शोध और तीसरा क्रियात्मक शोध, ठीक है। बात करेंगे प्रश्न संख्या आठ की, परीक्षण के गुणों में निम्न में कौन नहीं होता है? तो परीक्षण का गुण वैधता भी है, चूंकि प्रश्न में आपसे नहीं पूछा गया तो जो नहीं होगा वही आपका उत्तर होगा, ठीक है। वैधता होता है, विश्वसनीयता भी होता है, लेकिन अगर बात करें जागरूकता की तो जागरूकता नहीं होता है, ऑप्शन नंबर तीन सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। नौवां प्रश्न पूछा गया था, व्यापक मूल्यांकन का आशय होता है। देखिए पहला ऑप्शन दिया गया है व्यक्तित्व के सभी पक्षों के मूल्यांकन से, यही आपका सही उत्तर है, ठीक है। और दूसरा ऑप्शन दिया गया नैतिक पक्ष के मूल्यांकन से, तो सिर्फ नैतिक का ही मूल्यांकन नहीं होता है, सभी तत्वों का मूल्यांकन होता है, इस वजह से गलत हो जाएगा। तीसरा दिया गया केवल सामाजिक पक्ष के मूल्यांकन से, ये भी गलत हो गया, और बौद्धिक मूल्यांकन से ये भी गलत हो गया। सभी पक्षों का मूल्यांकन किया जाता है, इस वजह से ऑप्शन नंबर एक सही उत्तर होगा। दसवां प्रश्न पूछा गया था, संचयी आलेख पत्र के प्रकार हैं, तो पैकेट भी होता है, संकलित भी होता है और एक पत्र लेख भी होता है, ठीक है। तो इस वजह से ऑप्शन नंबर चार ये सभी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ग्यारहवां प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया पाठ्य सहगामी क्रिया से संबंधित नहीं है? यहाँ पर देख लीजिए, अगर बात की जाए कृषि कार्य की तो कई विद्यालयों में जहाँ पर बागवानी सिखाई जाती है तो वहाँ कृषि कार्य से संबंधित सहगामी क्रिया का प्रयोग किया जाता है, यानी कृषि कार्य सही उत्तर होगा। लेकिन प्रश्न में आपसे नहीं पूछा गया, ठीक है, तो जो नहीं होगा वही आपका उत्तर होगा, ठीक है। तो देखिए भ्रमण भी होता है और विज्ञान क्लब भी होता है, लेकिन अगर बात करें पर्यटन की तो ये पर्यटन पाठ्य सहगामी क्रिया के अंतर्गत नहीं आता है, ठीक है। भ्रमण होगा लेकिन पर्यटन नहीं होगा, चूंकि प्रश्न में नहीं पूछा गया था, इस वजह से ऑप्शन नंबर चार सही उत्तर हो जाएगा पर्यटन। बारहवां प्रश्न पूछा गया था, क्रियात्मक शोध का संपादन कितने चरणों में होता है? इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, छह चरणों में। छह चरण कौन कौन से हैं? तो पहला है समस्या की पहचान, दूसरा है समस्या चुनने का कारण, तीसरा है क्रियात्मक परिकल्पना, चौथा होता है कार्यविधि, पांचवा होता है प्रदत्त विश्लेषण और अंतिम और छठवां होता है निष्कर्ष निकालना। तेरहवां प्रश्न पूछा गया था, अनुसंधान के कार्य हैं, तो अनुसंधान का कार्य सिद्धांत का निर्माण करना भी होता है, सिद्धांतों का प्रयोग करना भी होता है और नवाचार करना भी होता है, यानी कि उपर्युक्त सभी ऑप्शन नंबर चार इसका सही उत्तर हो जाएगा। चौदहवां प्रश्न पूछा गया था, क्रियात्मक शोध का मूल आधार क्या है? तो क्रियात्मक शोध का मूल आधार होता है हमारी समस्या हमारी, हल भी हमारा, ठीक है। ऑप्शन नंबर चार इसका सही उत्तर है। पंद्रहवां प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से किसके द्वारा यह पता चलता है कि बच्चे ने अभी तक कितना ज्ञान व कौशल अर्जित किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, मापक। दोस्तों बात करेंगे अति लघुत्तरीय प्रश्नों की। सोलहवां प्रश्न पूछा गया था, मूल्यांकन की प्रविधियों के दो प्रकार बताइए। तो दो प्रकार आप लिख सकते हैं, पहला परिमाणात्मक मूल्यांकन, और इसके भी तीन भाग होते हैं, पहला मौखिक परीक्षा, दूसरा लिखित परीक्षा और तीसरा प्रायोगात्मक परीक्षा, ठीक है। तो पहला इसका वर्गीकरण हो गया परिमाणात्मक मूल्यांकन और दूसरा इसका वर्गीकरण हो गया गुणात्मक मूल्यांकन। सत्रहवां प्रश्न पूछा गया था, एक अच्छे परीक्षण के दो गुण बताइए। पहला आप लिख सकते हैं विश्वसनीयता और दूसरा लिख सकते हैं वस्तुनिष्ठता। अठारहवां प्रश्न पूछा गया था, समाजमिति विधि का विकास किसने किया? तो उत्तर हो जाएगा जे एल मोरेनो ने उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में समाजमिति विधि का विकास किया था। उन्नीसवां प्रश्न पूछा गया था, शिक्षण प्रक्रिया का विश्लेषण कितनी अवस्थाओं में किया जाता है? शिक्षण प्रक्रिया का विश्लेषण दो अवस्थाओं में किया जाता है, पहला होता है संरचनात्मक और दूसरा होता है योगात्मक मूल्यांकन, ठीक है। प्रश्न संख्या बीस पूछा गया था, विद्यालय में क्लब का क्या उद्देश्य है बताइए। विद्यालय में क्लब का उद्देश्य ये होता है कि बच्चों में जीवन जीने का कौशल, आत्मसम्मान एवं आत्मविश्वास विकसित करने और तनाव, भय और संकोच जैसे मन के विकारों को दूर कर सोच में लचीलापन विकसित करने के लिए होता है। बात करेंगे प्रश्न संख्या 21 की, मूल्यांकन प्रक्रिया में अनुप्रयोग का अर्थ बताइए। तो मूल्यांकन की प्रक्रिया में अनुप्रयोग का मतलब ये होता है कि बालक ने जो ज्ञान अर्जित किया है और जिसका उसे बोध हो चुका है उसका वास्तविक जीवन में या फिर नवीन और विभिन्न परिस्थितियों में उपयोग करने से होता है। अब बात करेंगे प्रश्न संख्या 22 की, क्रियात्मक अनुसंधान क्यों आवश्यक है, कोई एक कारण लिखिए। क्रियात्मक अनुसंधान का उद्देश्य सैद्धांतिक ज्ञान के आधार पर व्यवहारिक समस्याओं का समाधान करना है। बालक जो भी विद्यालय में सैद्धांतिक रूप से सीख रहा है उसका व्यवहारिक जीवन में किस प्रकार से इस्तेमाल करेगा, इसी वजह से क्रियात्मक क्रियात्मक अनुसंधान आवश्यक होता है, ठीक है। तेईसवां प्रश्न पूछा गया था, मूल्यांकन के संज्ञानात्मक पक्ष से संबंधित कोई एक बिंदु का उल्लेख करो। जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि मूल्यांकन के संज्ञानात्मक पक्ष के अंतर्गत छह चरण बताए गए हैं। पहला ज्ञान, दूसरा बोध, तीसरा प्रयोग, चौथा विश्लेषण, पांचवा संश्लेषण और छठा मूल्यांकन। तो सबसे पहले आपसे किसी भी एक बिंदु का उल्लेख करने के लिए बोला गया तो आप कोई भी कर सकते हैं। अगर बात करें पहले ही चरण ज्ञान की, तो इसके अंतर्गत विद्यार्थियों को विषय वस्तु के विभिन्न पद, प्रत्यय, परंपराओं, प्रचलनों, वर्गों, सूत्र, संकेत आदि का पहचान कराया जाता है। तो इस प्रकार से आप एक पॉइंट लिख सकते थे, ठीक है। बात करेंगे प्रश्न संख्या 24 की, मूल्यांकन एवं मापन में कोई एक अंतर लिखिए। मूल्यांकन के बारे में आप लिख सकते हैं कि इसका क्षेत्र व्यापक होता है, इसके अंतर्गत आकलन तथा मापन दोनों समाहित रहते हैं। जबकि अगर मापन की बात की जाए तो ये बहुत संकुचित कॉन्सेप्ट है और मापन मूल्यांकन का ही एक सूक्ष्म रूप होता है। तो ये प्रमुख अंतर आप लिख सकते हैं। बात करेंगे प्रश्न संख्या 25 की, परीक्षण किसे कहते हैं? परीक्षण के बारे में आप लिख सकते हैं कि परीक्षण वह वस्तुनिष्ठ एवं मानकीकृत साधन है जिसके द्वारा संपूर्ण मानव व्यवहार के विभिन्न पक्षों जैसे कि उसकी योग्यता, उसकी उपलब्धि, उसकी क्षमता, रुचि एवं व्यक्तित्व संबंधी विशेषताओं का मात्रात्मक एवं गुणात्मक अध्ययन किया जा सकता है। बात करेंगे प्रश्न संख्या 26 की, मौखिक परीक्षा के गुण एवं दोष बताइए। मौखिक परीक्षा के गुण में आप लिख सकते हैं कि ये परीक्षाएँ मुख्यतः व्यक्तिगत होती हैं। दूसरा आप लिख सकते हैं कि जिन क्षेत्रों में लिखित परीक्षाएँ संभव नहीं होती हैं वहां मौखिक परीक्षाएँ कराई जाती हैं। तीसरा आप लिख सकते हैं इन परीक्षाओं से छात्रों के आत्मविश्वास को सरलता से मापा जा सकता है। तो ये तीन पॉइंट आप लिख सकते हैं। और साथ ही साथ आपसे दोष भी पूछा गया था, तो पहला आप लिख सकते हैं इसमें विश्वसनीयता एवं वैधता का अभाव रहता है। दूसरा लिख सकते हैं व्यक्तिगत रूप से परीक्षा लेने के कारण समय अधिक लगता है। और तीसरा आप लिख सकते हैं इसमें पक्षपात की अधिक संभावना रहती है। बात करेंगे प्रश्न संख्या 27 की, दक्षता आधारित मूल्यांकन क्या है? तो किसी कक्षा विशेष के अंत में छात्रों द्वारा धारण किए गए व्यवहार को ही अधिगम दक्षता कहते हैं। कहने का मतलब अगर मान लीजिए कोई बालक कक्षा तीन में है तो कक्षा तीन के अंत तक, मतलब कि जब उसकी वार्षिक परीक्षा हो चुकी होगी तो उसमें कितना व्यवहारिक परिवर्तन आना चाहिए, मतलब कौन-कौन सी चीज़ें उसे जानना आवश्यक होगा ताकि वो कक्षा चार में उसको प्रमोट किया जा सके, उसको कक्षा तीन में पास करके कक्षा चार में भेजा जा सके। वहीं स्तर जो होगा वहीं दक्षता आधारित मूल्यांकन कहा जाएगा। कहने का मतलब कि कम से कम उतना तो बालक जानना ही चाहिए कक्षा चार में जानने के लिए, इसी को दक्षता आधारित मूल्यांकन कहते हैं। प्रश्न संख्या 28 पूछा गया था, परीक्षण निर्माण के अंतिम चरण को संक्षेप में बताइए। किसी परीक्षण निर्माण के चरण की अगर बात की जाए तो पहला चरण होता है योजना बनाना, दूसरा प्रश्नों की रचना करना, तीसरा प्रश्नों का चयन करना और चौथा या अंतिम चरण जो होता है वो होता है परीक्षण का मूल्यांकन करना। मतलब कि परीक्षण के निर्माण के दौरान जो भी प्रश्न शामिल किए गए हैं उसकी वैधता क्या है, साथ ही साथ उसकी विश्वसनीयता क्या है, उसकी वस्तुनिष्ठता कितनी है, इन सभी बातों पर मूल्यांकन करना ही परीक्षण का मूल्यांकन करना कहलाता है, जो कि परीक्षण निर्माण का अंतिम चरण होता है। अब बात करेंगे प्रश्न संख्या 29 की, शिक्षण अधिगम सुधार हेतु स्थानीय समुदाय की भूमिका बताइए।
विद्यालय को समाज का आईना कहा जाता है और अगर बात करें स्थानीय स्तर पर तो स्थानीय समुदाय बहुत बड़ा रोल अदा करती है शिक्षण अधिगम के सुधार प्रक्रिया में, क्योंकि वहाँ की जो सामुदायिक समस्या हैं वह विद्यालय में परिलक्षित होंगी और उसी के अंतर्गत फिर से वो सभी समाज में परिलक्षित होती हैं। तो कहने का मतलब शिक्षण अधिगम सुधार के लिए जो स्थानीय समुदाय है उनकी बहुत बड़ी भूमिका होती है और उनके सहयोग के माध्यम से ही शिक्षण अधिगम सुधार किया जा सकता है। बात करेंगे प्रश्न संख्या 30 की, शैक्षिक प्रशासन में मूल्यांकन का महत्व बताइए। शैक्षिक प्रशासन में मूल्यांकन बहुत आवश्यक है क्योंकि प्रशासन स्तर पर शैक्षिक गतिविधि की कौन सी विधि अपनाई जा रही है, समय-समय पर उसका मूल्यांकन होना आवश्यक है, ताकि अगर बच्चे चीज़ों को समझ नहीं पा रहे हैं तो कम से कम अपने जो पढ़ाने की विधि है उसमें कुछ महत्वपूर्ण बदलाव किया जा सके। ये तभी संभव होगा जब शैक्षिक प्रशासन स्तर पर मूल्यांकन किया जाए। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। दोस्तों अब बात करेंगे लघु उत्तरीय प्रश्नों की। प्रश्न संख्या 31 पूछा गया था, अच्छे परीक्षण के गुण को लिखिए। तो अच्छे परीक्षण के गुण में पहला आप लिख सकते हैं मानकीकरण, इसके अलावा दूसरा लिख सकते हैं विश्वसनीयता। विश्वसनीयता का तात्पर्य ऐसे परीक्षण से है जो बार-बार प्रयोग किए जाने पर भी एक ही निष्कर्ष प्रदान करे। कहने का मतलब कि कोई अगर परीक्षा बनाई गई है तो उसका अगर अभ्यर्थी ने उत्तर दे दिया है, ठीक है, प्रश्न पत्र का उत्तर दे दिया है, तो कितने बार भी आप उसका मूल्यांकन करें निष्कर्ष वही निकलना चाहिए, यानी उतने ही अंक वो पाना चाहिए। ये दूसरा गुण होता है विश्वसनीयता, किसका, अच्छे परीक्षण का, ठीक है। तीसरा गुण आप लिख सकते हैं वस्तुनिष्ठता। जब कोई परीक्षा वस्तुनिष्ठ होती है तब उसके प्रश्नों के उत्तर पर अंक देते समय व्यक्तिगत मत ना हो। कहने का मतलब, जैसे देखिए निबंधात्मक प्रश्न अगर पूछा जाता है परीक्षा में तो उसके अलग-अलग उत्तर हो सकते हैं, लेकिन अगर बात करें वस्तुनिष्ठ प्रश्न यानी बहुविकल्पीय प्रश्न की, तो उसमें अभ्यर्थी मजबूर होता है कि चार ही ऑप्शन में से कोई एक सही उत्तर देगा, और इस प्रकार से जो बहुविकल्पीय प्रश्न होता है उसको वस्तुनिष्ठ बोला जाता है, क्योंकि चाहे कोई भी व्यक्ति उसको चुने, उसका जांच करे, उसका उत्तर एक ही होगा, यानी चारों ऑप्शन में से एक ही उत्तर होगा। लेकिन अगर बात करें निबंधात्मक प्रश्न के उत्तर की, तो व्यक्ति अपना मत अलग से देता है, खुद से अपने विचारों को अभिव्यक्त करता है। अब जो जांचने वाला है वह उस पर निर्भर करेगा कि वह उसको सही मानता है अथवा नहीं। कहने का मतलब कि अगर 20 अंक का वो प्रश्न है तो कोई अभ्यर्थी अभ्यर्थी को 10 अंक भी मिल सकते हैं, 12 अंक भी मिल सकते हैं, ये जांचने वाले के ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। लेकिन अगर प्रश्न वस्तुनिष्ठ होगा, बहुविकल्पीय टाइप होगा, तो अगर एक प्रश्न एक अंक का है तो चाहे कोई भी उसे जांचे, कोई भी टीचर उसे जांचे, उस पर उसको एक अंक मिलेगा ही अगर उसका सही होगा तो, ठीक है। तो ये हो गया वस्तुनिष्ठता। उसके बाद से चौथा गुण आप लिख सकते हैं वैधता। यदि कोई परीक्षण उसी गुण का मापन करता है जिसके लिए उसे बनाया गया है तो यह परीक्षण का वैधता बोला जाता है, ठीक है। इस पांचवा गुण आप लिख सकते हैं विभेदकारिता, यानी कि यदि कोई परीक्षण उच्च व निम्न योग्यता वाले विद्यार्थियों में विभेद कर सके तो यह कहा जाता है कि परीक्षण विभेदकारिता का गुण है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अब बात करेंगे प्रश्न संख्या 32 की, अवलोकन विधि के अनुप्रयोग लिखिए। अवलोकन विधि के अनुप्रयोग में आप लिख सकते हैं कि यह पद्धति बहुत ही सरल है। दूसरा आप लिख सकते हैं कि यह वर्णनात्मक अनुसंधान का प्रमुख साधन है। तीसरा आप लिख सकते हैं किसी विषय के गुण अवगुणों का अध्ययन करने के लिए यह विधि उपयुक्त होती है। चौथा आप लिख सकते हैं कि यह एक विश्वसनीय पद्धति है क्योंकि इसमें स्वयं देख करके आर्थिक घटनाओं के तथ्य संकलित किए जाते हैं। पांचवा आप लिख सकते हैं कि अवलोकन के आधार पर ही उपभोक्ता का निर्माण किया जाता है। छठा आप लिख सकते हैं कि यह पद्धति उन लोगों के लिए उपयुक्त है जो अधिक पढ़े लिखे नहीं होते हैं। और सातवां आप लिख सकते हैं अवलोकन द्वारा अनुसंधान के लिए समस्या का चयन किया जा सकता है। तो ये कुछ अनुप्रयोग आप लिख सकते हैं। बात करेंगे प्रश्न संख्या 33 की, योजना निर्माण के चरणों का उल्लेख कीजिए। योजना निर्माण के चरण आप इस प्रकार से लिख सकते हैं। पहला चरण होता है परीक्षण का नियोजन करना, दूसरा होता है परीक्षण के लिए प्रारूप का निर्माण करना, और तीसरा होता है ब्लूप्रिंट का निर्माण करना, और चौथा होता है पदों का लेखन। इस सब में आप एक एक दो दो लाइन अपनी तरफ से लिख सकते हैं। बात करेंगे प्रश्न संख्या 34 की, शैक्षिक अनुसंधान के चरणों का उल्लेख करिए। शैक्षिक अनुसंधान के कुल सात चरण होते हैं, जिसमें पहला चरण होता है समस्या की पहचान करना, दूसरा क्रियाविधि का प्रस्ताव, तीसरा प्रावकल्पना, चौथा आंकड़ों का संग्रह, पांचवा आंकड़ों का प्रस्तुतिकरण, छठा विश्लेषण और सातवां परिणाम की घोषणा। तो ये सभी चरणों में आप एक एक लाइन लिख सकते हैं। बात करेंगे प्रश्न संख्या 35 की, सामूहिक सहभागिता के लक्षणों को समझाइए। सामूहिक सहभागिता से मतलब सामुदायिक सहभागिता से होता है, यानी कहने का मतलब कि जिस स्थानीय क्षेत्र में विद्यालय है वहाँ की जो सामुदायिक लोग हैं उनका भी विद्यालय पर प्रभाव होना चाहिए। कहने का मतलब कि देखिए विद्यालय समुदाय का एक लघु रूप होता है। इन दोनों में घनिष्ठतम संबंध है क्योंकि जहां विद्यालय की स्थापना समुदाय के परिक्षेत्र में होती है वहीं समुदाय विद्यालय की स्थापना अपनी प्रगति व विकास के लिए करता है। विद्यालय से संबंधित विभिन्न समस्याओं को सुलझाना तभी संभव है जब विद्यालय व समुदाय में घनिष्ठ संबंध स्थापित किया जाए। तो इस प्रकार से आप कुछ पॉइंट्स लिख सकते हैं। बात करेंगे प्रश्न संख्या 36 की, शिक्षण अधिगम में मूल्यांकन के अर्थ को स्पष्ट कीजिए। मूल्यांकन की अगर परिभाषा की बात की जाए शाब्दिक अर्थ की, तो मूल्यांकन दो शब्दों से मिलकर के बना हुआ है, पहला मूल्य और दूसरा अंकन।
यानी कि मूल्यांकन एक विस्तृत सो उद्देश्य तथा निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। मूल्यांकन द्वारा किसी मापित मूल्य का अवलोकन कर उसकी उपयुक्तता तथा मूल्य का निर्माण किया जाता है। आसान भाषा हम लोग में हम लोग कह सकते हैं कि मूल्यांकन वह प्रक्रिया है जो यह बताती है कि वांछित उद्देश्य को किस सीमा तक प्राप्त किया जा चुका है। बात करेंगे प्रश्न संख्या सैंतीस की, एनेक्डोटल रिकॉर्ड्स क्या है, संक्षेप में बताइए। तो एनेक्डोटल रिकॉर्ड्स को हिंदी में उपख्यानात्मक अभिलेख के नाम से जाना जाता है। उपख्यानात्मक अभिलेख एक छोटी घटना, एक घटना या फिर घटना के घटने के बाद लिखने की घटना का विवरणात्मक सारांश है। कहने का मतलब कि जब बालक विद्यालय में होता है तो वो जो जो एक्टिविटी कर रहा है उन सबको एनेक्डोटल रिकॉर्ड्स में मेंटेन किया जाता है कि बच्चे के साथ उसका पूरा व्यवहार विद्यालय में किस प्रकार से रहा, इसी को एनेक्डोटल रिकॉर्ड्स कहते हैं। बात करेंगे प्रश्न संख्या अड़तीस की, क्रियात्मक अनुसंधान एवं परंपरागत अनुसंधान में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो क्रियात्मक अनुसंधान में पहला आप लिख सकते हैं कि इसका संबंध समस्या से प्रत्यक्ष रूप से होता है, जबकि परंपरागत अनुसंधान में आप लिख सकते हैं कि यह आवश्यक नहीं है कि उसका समस्या से प्रत्यक्ष रूप से संबंध हो। ठीक है, दूसरा आप लोग लिख सकते हैं क्रियात्मक अनुसंधान में कि समस्या का रूप संकुचित होता है तथा कक्षा विषय विद्यालय तक सीमित होता है। समस्या का व्यवहारिक रूप होता है, समस्या का बाह्य मूल्यांकन नहीं होता है। ठीक है, जबकि अगर बात करें परंपरागत अनुसंधान तो इसमें आप लिख सकते हैं कि समस्या का रूप अधिक व्यापक होता है और मौलिक होता है। इसके अलावा इसका जो स्वरूप होता है वो सैद्धांतिक होता है। ठीक है, तीसरा आप लिख सकते हैं क्रियात्मक अनुसंधान में कि परिकल्पनाओं का प्रतिपादन कारणों के विश्लेषण पर आधारित होता है, और जबकि परंपरागत अनुसंधान में आप लिख सकते हैं कि परिकल्पनाओं का प्रतिपादन पूर्व शोध के निष्कर्ष पर, सिद्धांतों पर तथा अनुभव पर आधारित होता है। अब बात करेंगे प्रश्न संख्या उनतालीस की, शैक्षिक नवाचार की आवश्यकता एवं महत्व को स्पष्ट कीजिए। शैक्षिक नवाचार के महत्व के बारे में आप लिख सकते हैं कि शैक्षिक नवाचारों के माध्यम से शैक्षिक तकनीकों को विद्यालय तक पहुंचाया जाता है। दूसरा आप लिख सकते हैं कि इसके द्वारा वर्तमान परिस्थितियों में सुधार लाने का भी प्रयास किया जाता है। इसके अलावा आप लिख सकते हैं कि शैक्षिक नवाचार मुख्यतः शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को प्रभावी और रुचिपूर्ण बनाने से संबंधित है और इसकी आवश्यकता क्यों है, तो इसके बारे में आप लिख सकते हैं कि विशिष्टीकरण के लिए, दूसरा आप लिख सकते हैं सामाजिक परिवर्तन के लिए, तीसरा आप लिख सकते हैं सार्वभौमिक प्राथमिक शिक्षा को सुलभ करने के लिए, चौथा लिख सकते हैं आर्थिक विकास के लिए, पांचवा प्रौद्योगिक विकास के लिए, और इसके अलावा आप लिख सकते हैं रोजगार में अवसरों के वृद्धि करने के संदर्भ में, और अगला लिख सकते हैं मानवीय संसाधनों के विकास के लिए।
और इसी प्रकार से आप पॉइंट्स में इसका उत्तर दे सकते हैं। दोस्तों, हम लोग वीडियो के बिल्कुल अंतिम पड़ाव में आ चुके हैं। अब तक का आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा और डीएलएड थर्ड सेमेस्टर के पिछले पाँच वर्षों के प्रश्न पत्रों का कंप्लीट सोल्यूशन देखने के लिए आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। बात करेंगे अंतिम प्रश्न यानी प्रश्न संख्या 40 की। पाठ्य सहगामी क्रियाओं में प्रधानाचार्य एवं शिक्षकों की भूमिका को स्पष्ट कीजिए। तो पाठ्य सहगामी क्रियाओं में खेलकूद संबंधी क्रियाएं आती हैं, शैक्षिक एवं सांस्कृतिक कार्यक्रम आते हैं, राष्ट्रीय पर्व आते हैं, शैक्षिक भ्रमण एवं पिकनिक आते हैं। इसके अलावा बागवानी आती है और विद्यालय प्रकाशन जैसे कुछ महत्वपूर्ण बिंदु आते हैं। अब इन सब में प्रधानाचार्य और शिक्षकों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, क्योंकि जब शैक्षिक भ्रमण होगा तो उसके लिए आवश्यकता है कि पहले से नियोजन करना और क्या-क्या चीज़ें, किन किन चीज़ों पर अभ्यर्थी को फोकस करना है, इन सभी चीज़ों का पूरा शिक्षक और प्रधानाध्यापक ध्यान रखते हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए तो प्रार्थना स्थल पर जो प्रधानाचार्य हैं और शिक्षक हैं वो कुछ जो पहले के बड़े पुरुष रह चुके हैं, महापुरुष रह चुके हैं, उनके जीवनी से उनको परिचित कराया जा सकता है। ये भी पाठ्य सहगामी क्रिया के अंतर्गत ही आती है। इसके अलावा व्यक्ति के शारीरिक स्तर को देखते हुए उनके लिए खेल कूद का आयोजन करना भी, ये सब कुछ प्रधानाचार्य और शिक्षकों की महत्वपूर्ण भूमिका की ओर इशारा करता है। दोस्तों, डीएलएड थर्ड सेमेस्टर के शैक्षिक मूल्यांकन एवं क्रियात्मक शोध एवं नवाचार प्रश्न पत्र का पूरा सोल्यूशन आपने देखा। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा और विगत पाँच वर्षों में पूछे गए डीएलएड थर्ड सेमेस्टर के सभी सब्जेक्ट्स के प्रश्न पत्रों का कंप्लीट सोल्यूशन देखने के लिए आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।